Intraday traders, bank Nifty traders, दोस्तों अगर आपको पता चल जाए कि जो बड़े बैंक्स हैं, बिग मनी है, स्मार्ट मनी है, इंस्टीट्यूशंस हैं, और अपनी देसी भाषा में मार्केट को ऑपरेट करने वाले ऑपरेटर्स, ये कहां पर एग्जिट कर रहे हैं पोजीशन, अगर हमें पता चल जाए तो इनके साथ साथ हम लोग भी एग्जिट कर सकते हैं। और अगर दोस्तों हमें ये पता चल जाए कि वो कहां पर एग्जिट करने वाले हैं तो, तो बल्ले बल्ले हो जाएगी, सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में जो मार्केट 80 से 85% ऑफ the time range bound रहता है, साइडवेज रहता है, उस मार्केट में ऑपरेटर्स यानी कि बिग मनी मार्केट को कहां तक ऑपरेट करते हुए ले जाना चाहती है वो आपको पता चल जाएगा। टॉपिक का नाम है range estimation. Market profile का बहुत प्यारा सा, बहुत इजी टू यूज कॉन्सेप्ट है दोस्तों। I hope आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। तो आइए वीडियो देखते हैं। जैसे अपन लोग जब सीखना स्टार्ट करते हैं ना, तो स्टार्ट में तो ठीक है, जो आ, समझ में आया वही फॉलो करते हैं। उसके बाद जब थोड़ी अकल आती है, प्राइस एक्शन वगैरह में घुसते हैं या इंडिकेटर में जो भी, तो एंट्री और स्टॉप लॉस ऐसा कुछ, फिर रिस्क रिवॉर्ड पे बेस करके अपन लोग एग्जिट निकालते हैं। मार्केट को थोड़ी पता है कि तुम्हारा risk to reward one is to three है, तो वहां तक उसको जाना है। जहां पे मार्केट बोले वहां पर एग्जिट करना होता है। मार्केट ऐसे दिन में कई बार बोल सकता है कि यहाँ पे एग्जिट कर दो, यहाँ पे एग्जिट कर दो, यहाँ पे एग्जिट कर दो। और कई बार दोस्तों ये भी हो सकता है कि आपने एग्जिट किया फिर मार्केट और भाग गया। तो बेसिकली जो एक दिन की पोटेंशियली क्या रेंज हो सकती है वो अगर हमें पता चल जाए, और अगर एक हाई या लो पता चल जाए तो अपना काम हो गया। अगर अपन को हाई पता चल गया और अगर हमें ये पता चल गया कि अरे इतनी रेंज हो सकती है, तो बस हाई पे शॉर्ट मार के और फिर उसके बाद रेंज के आसपास टारगेट लेके बैठ जाएंगे। तो बस दोस्तों आज अपन लोग वही चीज सीखने वाले हैं, and that is range prediction और range estimation with help of market profile. दोस्तों इसको मतलब रिपीटेडली अपन फोरकास्ट कर सकते हैं, प्रेडिक्ट कर सकते हैं, एस्टिमेट कर सकते हैं, and we will be able to find out कि जो स्मार्ट मनी है, बिग मनी है, इंस्टीट्यूशंस हैं और क्या बोलते हैं उनको, ऑपरेटर्स अपनी देसी देस, देसी भाषा में, तो वो Operator कहां पर एग्जिट कर सकता है पोटेंशियली। तो आज दोस्तों अपन लोग शॉर्ट टर्म का जो Operator है यानी कि जो इंट्राडे में एक्टिव रहता है उस पर फोकस करने वाले हैं, because majority of us are intraday traders. तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहली चीज तो देखो क्यों सीखना चाहिए। तो एज I was saying कि अपन ने अच्छी सी स्ट्रेटजी निकाल ली, अपन ने अच्छी सी एंट्री ले ली, अच्छा सा स्टॉप लॉस लगा लिया, अब टारगेट कहाँ है, दिक्कत का काम। मुझे बहुत दिक्कत होती थी दोस्तों जब मैं प्राइस एक्शन की हेल्प से टारगेट निकालने की कोशिश करता था, तो one is to three, one is to four, one is to five तो मैंने डिसाइड कर रखा है। मार्केट को थोड़ी पता है कि तुम्हारा टारगेट वन इज टू फाइव का, इसलिए उसको वहां तक जाना है। रेंज प्रेडिक्शन अगर आपको पता चल गया कि बैंक निफ्टी 400 पॉइंट जाने वाला है, तो सबसे पहली बात, आप पूरे लगभग लगभग 400 पॉइंट का वेट करोगे तो आपके मल्टीपल एंट्री एग्जिट्स नहीं होंगे, तो आपकी ओवर ट्रेडिंग ऑटोमेटिकली गई। सिंस you know कि पोटेंशियली बैंक निफ्टी 400 पॉइंट जा सकता है, तो आप प्री मैच्योर और जो एग्जिट है वो भी नहीं लोगे, ट्रेड को होल्ड करके बैठे रहोगे, ठीक है। सिंस आपको पता है कि बैंक निफ्टी 400 पॉइंट जाने वाला है और अगर आपने जहाँ पर परफेक्ट एंट्री थी उसके 50 पॉइंट नीचे भी अगर आपने एंट्री ले ली, आपका स्टॉप लॉस 50-70 पॉइंट का भी हो गया, तो भी आप होल्ड कर लोगे बिकॉज आपको पता है उसके बदले में आपको 350 पॉइंट मिलने वाले हैं। तो multiple things will be, multiple problems will be addressed and, uh, might provide a solution with the help of this range prediction. So दोस्तों सबसे पहले तो इसमें यह कि जो रेंज एस्टिमेट करने का बेसिकली हमें यह पता होना चाहिए कि कब रेंज को एस्टिमेट करना है और कब नहीं करना है, और वो हमें पता चल जाता है दोस्तों कि मार्केट कहां पर ओपन हो रहा है। सो, मार्केट कहां पर ओपन हो सकता है, या तो विद इन द वैल्यू या फिर आउटसाइड द वैल्यू। तो अगर market within the value, value मतलब प्रीवियस डे का value area, ठीक है, प्रीवियस डे का value area, उसको अपन लोग फेयर प्राइस ही बोलते हैं या फेयर प्राइस की रेंज ही बोलते हैं। तो पूरा का पूरा value area, प्राइस अगर value area में खुला है उसको हम लोग बोलते हैं बैलेंस। तो प्रीवियस value area बहुत तरीके से यूज होता है, तो आप उसको प्रीवियस डे का value area बोल सकते हैं, आप उसको बैलेंस ऑफ मार्केट बोल सकते हैं, आप उसको फेयर प्राइस की रेंज भी बोल सकते हैं। तो प्राइस अगर विद इन वैल्यू है, चाहे वो एकदम पीओसी पे खुले, चाहे value area हाई पे खुले, चाहे लो पे खुले, डजंट मैटर, पूरी रेंज में कहीं पर भी खुले, बैलेंस है। और अगर वो विद इन वैल्यू खुल के एक्सेप्ट हो रहा है, मतलब कि वहां पे अगर रुका हुआ है, रुक रहा है, यू विल नो कि वो एक्सेप्ट हो रहा है कि रिजेक्ट हो रहा है, तो इसका मतलब मार्केट सेंटिमेंट अनचेंज है। अब ये मार्केट सेंटिमेंट दोस्तों अगर अनचेंज है तो किसके कंपैरिजन में अनचेंज है? तो ये प्रीवियस डे के कंपैरिजन में अनचेंज है। जो सेंटिमेंट कल था वही सेंटिमेंट आज भी है, बस ये लिखा हुआ है। और अगर जो सेंटिमेंट कल था वही सेंटिमेंट अगर आज भी है दोस्तों, तो जितनी रेंज कल थी उतनी रेंज हम लोग आज भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बस इतना होता है, ठीक है। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं। सेंटिमेंट अनचेंज होने के लिए पहली बात, मार्केट कल के बैलेंस में खुलना चाहिए। बैलेंस मतलब कल का, कल का फेयर प्राइस जहां पर बहुत सारा ट्रांजैक्शन हुआ था। value area दोस्तों आप लोग को पता है क्या होता है, जहां पे 70% ऑफ the time market रुका रहता है, वहां पे ढेर सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं। ढेर सारे ट्रांजैक्शंस इसीलिए हो रहे हैं बिकॉज वो एरिया फेयर है, वहां पे लोग ढेर सारा खरीद बेच सकते हैं। वो फेयर इसलिए है बिकॉज वहां पर ढेर सारी लिक्विडिटी है। वो ढेर सारी लिक्विडिटी इसलिए है बिकॉज वहां पर बड़े बड़े लोग प्रेजेंट है ट्रांजैक्ट करने के लिए, और वो बड़े बड़े लोग आपस में बैलेंस में है, बिकॉज अगर बैलेंस में नहीं होंगे तो दोस्तों आपको भी पता है बायर्स ज्यादा हो गए, बड़े बड़े बायर्स अगर ज्यादा हो गए मार्केट को भगा के ऊपर ले जाएंगे, सेलर्स ज्यादा हो गए बड़े वाले तो वो मार्केट को गिरा देंगे। तो प्रीवियस डे का जो value area है दोस्तों, that is the balance area. उस बैलेंस एरिया में मार्केट अगर खुलता है और रुक जाता है, दैट मींस कि जो कल का सेंटिमेंट था वही सेंटिमेंट आज भी है। दैट ऑल्सो मींस कि जो कल की रेंज थी वही लगभग लगभग आज की रेंज हो सकती है। अब इसके बस वेरिएशंस हैं और वो अपन करते हैं। इस चीज का दोस्तों आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपके काम आएगा जब भी आप रिवाइज करोगे ना आज और नोट्स बनाओगे तो this will this will help. तो सबसे पहले तो हमें क्या चाहिए, फर्स्ट स्टेप हमेशा ओपन देखना है, मार्केट कहां पर ओपन हुआ है, या तो प्रीवियस डे के value area में खुलेगा, या फिर रेंज के बाहर खुलेगा, या फिर value area के बाहर और रेंज के अंदर खुलेगा। बस यही तीन पॉसिबिलिटी है। अगर value area में खुला हुआ है और रुका हुआ है, जो कल की रेंज है वही आज की रेंज होने के चांसेस मैक्सिमम है। सबसे पहली चीज आपको दोस्तों ओपन पता होना चाहिए, मार्केट कहां पर ओपन हो रहा है, कल के वैल्यू में है कि वैल्यू के बाहर है और विद इन रेंज है या फिर आउटसाइड रेंज है। उसके बाद अगर मार्केट विद इन वैल्यू है तो आपको इनिशियल एक्सट्रीम निकालना होता है। अब ये initial extreme often times, often times दोस्तों जो आपका आईबी होता है ना उसका हाई या लो होता है ऑफन टाइम्स, ठीक है। तो आपको इनिशियल एक्सट्रीम पता चल जाएगा। और अगर इनिशियल एक्सट्रीम जो भी है वो अगर ब्रेक भी होता है तो जहां से मार्केट पलटने वाला होगा वो दोस्तों आपको पता चल जाएगा। कैसे पता चलेगा? एब्जॉर्प्शन और एग्जॉशन में मैंने, एग्जॉशन वाली वीडियो में मैंने आप लोगों को सिखाया है। तो आप लोग को बस एक एक्सट्रीम पता चल जाएगा। अब जैसे मान लीजिए कि बैंक निफ्टी की कल की जो रेंज थी वो 400 पॉइंट की थी, आपको आज के मार्केट का टॉप पता चल गया और टॉप पता चल गया तो उसके बाद मार्केट कहां जाना चाहिए? नीचे। और कितना जाना चाहिए? जितना कल गया था, यानी कि 400 पॉइंट। टॉप जैसे ही पता चले, जहां पर भी आपकी एंट्री हो जाएगी, टॉप के थोड़ा सा ऊपर आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा, सीधे 400 पॉइंट का आपका टारगेट हो जाएगा। उसके बाद अब text book example, theoretical example और फंडामेंटल एग्जाम्पल और रियल लाइफ एग्जाम्पल में डिफरेंस हो सकता है, इसलिए 10% की एरर आप मान के चलो। मीनिंग कि अगर कल की बैंक निफ्टी की रेंज 400 पॉइंट की थी तो आज की रेंज प्लस माइनस 10% हो सकती है। That means 360 से लेकर 440 पॉइंट्स तक की रेंज हो सकती है। तो उसके लिए दोस्तों आप लोग तैयार रहें, प्लस माइनस 10% एरर हो सकती है। और फिर उसके बाद as the day develops early extremes are erased और confirmed, adjust the estimate if necessary. तो जैसे मैं बोल रहा था कि मार्केट मान लो कि आईबी में कहीं पे तो आपको लगा कि ये आज का हाई है और वो गलती से न्यूट्रल डे हो गया, वो हाई को तोड़ के निकल गया, नया हाई बनाया और फिर पलट रहा है, तो इन that case आप अपनी रेंज को एडजस्ट कर दो। तो जैसे अगर आईबी के हाई से आपने 400 पॉइंट नीचे की तरफ अगर ड्रॉप किया है टारगेट की तरह, और फिर उसके बाद मार्केट अगर न्यू हाई बना देता है और न्यूट्रल डे है तो न्यू हाई बना के वापस उसको आईबी में आना ही है, रेंज में आना ही है, value area में आना ही है, तो फिर आप न्यू हाई से 400 पॉइंट प्रोजेक्ट कर देंगे। मार्केट के एक्सट्रीम से अगर मार्केट का extreme later that day change भी अगर होता है तो वहां से आप उसको फोरकास्ट कर दें या मतलब एक तरह से क्या बोलते हैं प्रोजेक्ट कर दें वैसे। तो इसको दोस्तों अपन लोग क्या कहते हैं मल्टीपल एग्जांपल की हेल्प से देखते हैं, तभी ये समझ में आएगा। Before taking the up the examples दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लो, काम आएगा।
अब दोस्तों range estimation कोई भी चीज है, कोई भी कॉन्सेप्ट है दोस्तों, सबसे बड़ा स्ट्रगल उसमें क्या आता है? सबसे बड़ा स्ट्रगल ये होता है कि उसको कब लगाना है और कब नहीं लगाना है। कोई भी स्ट्रेटजी हो, सबसे बड़ा स्ट्रगल यही आता है कि स्ट्रेटजी सीख ली कि यहाँ पर एंट्री, ये स्टॉप लॉस, ये टारगेट, this that, ये एक्यूरेसी और वगैरह वगैरह सब कुछ कर लिया, और फिर उसके बाद कैसे मार्केट में लगाना है, ट्रेंडिंग मार्केट में लगाना है। सर हमें कैसे पता चलेगा कि ट्रेंडिंग मार्केट है? आ, वो एक्सपीरियंस से आएगा। <laughs> इस तरह के जवाब आप लोगों ने सुने होंगे। तो अभी आप बैठे रहो शांति से, चिंता मत करो, सारी दुविधा और सारे जो क्या बोलते हैं कष्ट हैं उनका निवारण होगा आज। अब हर स्ट्रेटजी का एक परफेक्ट मार्केट एनवायरनमेंट होता है और साइमल्टेनियसली उसके अपोजिट वर्स्ट मार्केट एनवायरनमेंट भी होता है। किस मार्केट में उस स्ट्रेटजी को बिल्कुल नहीं लगाना है, किस मार्केट में उस कॉन्सेप्ट को बिल्कुल नहीं लगाना है, वो पता होना दोस्तों बहुत जरूरी है। Because अगर आपको ये पता है कि किस मार्केट में नहीं लगाना है तो आपको ऑलरेडी पता है कि किस मार्केट में लगाना है, तो आपसे वो गलती नहीं होगी कि ट्रेंडिंग मार्केट में साइडवेज की स्ट्रेटजी लगा रहे हो, साइडवेज में ट्रेंडिंग की लगा रहे हो, तो वो गलती नहीं होगी। तो सेम चीज दोस्तों range estimation में भी, सर्टेन मार्केट में आपको इसको लगाना है, सर्टेन मार्केट में नहीं लगाना है। तो जिस मार्केट में नहीं लगाना है दोस्तों वो भी केसेस हैं। अब यहाँ पे क्या था कि जो ओपनिंग है दोस्तों वो विद इन वैल्यू हो रही है, मार्केट प्रीवियस value area में, प्रीवियस डे के value area में ओपन हुआ है। ठीक है, मैं डे की बात कर रहा हूं, मैं सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे की बात कर रहा हूं, उसी पर फोकस रहना दोस्तों। तो अगर प्रीवियस डे value area में ओपन हुआ और वहीं पर रुक गया, एक्सेप्ट हो गया, तो एक केस क्या करना है पता चल गया। अगर प्रीवियस डे के value area में खुला लेकिन रिजेक्ट हो गया, तो मार्केट अगर value area में खुल भी गया तुरंत value area के बाहर चला जाएगा। और अगर value area के बाहर चला गया और गलती से रेंज के भी बाहर चला गया दोस्तों, तो फिर इस range estimation को मत लगाना। प्रीवियस डे की रेंज के भी बाहर चला गया यानी कि मार्केट आउट ऑफ बैलेंस है। आउट ऑफ बैलेंस मार्केट कहीं तक भी जा सकता है। आउट ऑफ बैलेंस मार्केट में ट्रेंडिंग एनवायरनमेंट एक्टिव हो जाता है और ट्रेंडिंग मार्केट कहीं तक भी जा सकते हैं। तो उन that, in those situations और सिनारियोज ये range estimation वाला कॉन्सेप्ट मत लगाना, क्योंकि उससे ज्यादा आपको रिवॉर्ड मिलेगा। मतलब अगर कल की रेंज 400 पॉइंट है और आज की रेंज अगर मार्केट आउट ऑफ बैलेंस हो गया और 400 पॉइंट के बाद आप शॉर्ट करना स्टार्ट कर या अगेंस्ट जाना स्टार्ट कर दो तो गड़बड़ हो जाएगी, तो वो नहीं करना है। अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों। अब जैसे दोस्तों यहां पर अगर आप देखो ये 17 अगस्त है, यहां पर कहीं पर तो मार्केट कहां पे खुला है, प्रीवियस डे के value area में, वहां पर एक्सेप्ट भी हुआ है, यहां पर हाई बना। यहां पर दोस्तों अगर हाई बना तो बॉटम कहां पे बनना चाहिए देख लेते हैं। प्रीवियस डे की जो रेंज है इसको मैं प्लॉट करता हूं, ये प्रीवियस डे की रेंज, मार्केट value area में खुला है, यस। मार्केट बैलेंस्ड है, value area में एक्सेप्ट हुआ है, यस। तो अब यहां पे हम लोग अगर कहीं पे मार्केट का एक्सट्रीम बनता है तो can we expect previous day range to in today's market as well? Let's try. तो ये रे, कल की रेंज है, मतलब प्रीवियस डे की, यानी कि वेडनेसडे की रेंज, और ये रहा दोस्तों मार्केट का हाई और ये रहा थर्सडे का लो। मैजिक। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपको टॉप दिख गया, यहाँ से मार्केट रिजेक्ट होता हुआ दिख गया, वहाँ से आप प्रीवियस डे की रेंज को नीचे की तरफ प्रोजेक्ट कर दो। क्यों? Because market balance में खुला है और बैलेंस में यानी कि प्रीवियस डे के value area में खुला है और एक्सेप्ट हुआ है। ये देखते हैं दोस्तों, ये रहा 8 अगस्त और ये रहा 7 अगस्त। अब बताओ दोस्तों, मार्केट बैलेंस में खुला है कि आउट ऑफ बैलेंस खुला है? प्रीवियस डे के value area में है यानी कि बैलेंस में खुला है। अच्छा, फिर बैलेंस में दोस्तों आप लोग को दिख रहा है मल्टीपल टीपीओज हैं, ठीक है। और अगर मान लो कि आपको यहाँ पे दिख गया कि ए पीरियड में भी वो इधर पे value area लो को रिजेक्ट कर रहा है, बी पीरियड में भी अगर रिजेक्ट कर रहा है, तो हो सकता है यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा और यहाँ पे आपको क्लू मिलेगा। पर और क्लू अगर मिलेगा तो प्रीवियस डे की रेंज कितनी है? मैजिक। यहाँ पे दोस्तों अगर आपको लो दिख गया बनता हुआ तो यस आपका टारगेट सीधा ये जितने भी पॉइंट्स हैं, this was like 288 points, 288 points का आपका टारगेट हो जाएगा, प्लस माइनस 10%। तो वो 10% यहाँ पर एक्स्ट्रा हो गया, ठीक है। तो मार्केट बैलेंस में, बैलेंस में एक्सेप्ट कल की रेंज जितनी है उतनी रेंज आज की होनी चाहिए, because जो कल का सेंटिमेंट था वही आज का सेंटिमेंट है। Is this easy my friends? If it this is appearing easy, एक बार इजी टाइप करो। और देखते हैं दोस्तों ये 24 जुलाई एंड 21 जुलाई मार्केट का ओपन बताओ दोस्तों, बैलेंस है कि आउट ऑफ बैलेंस है? ऑलराइट, सबको दिख रहा है मार्केट बैलेंस में, और बैलेंस में काफी देर तक टिका भी हुआ है। यहाँ पे टॉप दिख रहा है, हाइंड साइड में टॉप दिख रहा है, ठीक है ना, हाइंड साइड में टॉप दिख रहा है। अच्छा, कल की कितनी रेंज थी प्रीवियस डे की? 21 जुलाई की इतनी थी, हाँ लगभग 400 पॉइंट्स है। ये अगर मार्केट का टॉप है, ये रहे आपके 400 पॉइंट, प्लस माइनस 10%, यानी कि ये 360 पॉइंट्स होने चाहिए और ये 380 पॉइंट्स है दोस्तों। ये मूव आप कैप्चर कर पाओगे because market fair value में, बैलेंस में, फेयर रेंज में, प्रीवियस value area में खुला है और वहाँ पर एक्सेप्ट हुआ है। और अगर वहाँ पे एक्सेप्ट हुआ है तो इसका मतलब सेंटिमेंट अनचेंज है। तो जो सेंटिमेंट अगर अनचेंज है, जितने बायर और सेलर कल प्रेजेंट थे उतने ही लगभग बायर और सेलर आज प्रेजेंट हैं। तो जो कल की रेंज है दोस्तों वो आज की रेंज होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। तो कल की रेंज अगर 400 पॉइंट की थी 21 जुलाई की, तो 24 जुलाई की जो रेंज है, मार्केट अगर सेंटिमेंट अनचेंज आपने आइडेंटिफाई कर लिया, दो ही क्राइटेरिया है, मार्केट बैलेंस में खुला है, बैलेंस में एक्सेप्ट हो गया है, मतलब कि वहाँ पे टिक गया है, तो फिर उसके बाद जो कल की रेंज है वो आज की रेंज होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं, प्लस माइनस 10%। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और अगर मार्केट आउट ऑफ बैलेंस है तो फिर अनलिमिटेड के लिए रेडी रहो, फिर इस चीज को मत लगाना। आउट ऑफ बैलेंस यानी कि रेंज के बाहर चला गया, कितना भी जा सकता है, ठीक है, तो उसका आप दोस्तों ध्यान रखेंगे। अबे तू क्या कर रहा है?
हाँ दोस्तों, आप लोग वीडियो तो लाइक कर दो। अबे पोजीशन काटना पहले। फिर उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट केस, अभी तो पहला केस क्या था कि मार्केट value area में खुल रहा है। अगर ये value area है दोस्तों तो market value area में खुला, वहीं पर एक्सेप्ट हो गया। अब अगर ये value area है, इतनी रेंज है, तो ये भी तो हो सकता है कि वो value area के बाहर खुले और रेंज के अंदर खुले, तो उस केस में क्या करना है, वो यहाँ पे रहा। तो अगर दोस्तों market value area के बाहर खुल रहा है लेकिन रेंज में, तो भी सिमिलर इंप्लीकेशंस है। Generally produces a range that is similar to previous day but overlapping to the one side. तो किसी एक डायरेक्शन में ओवरलैप हो सकता है, तो वो तो पहले भी होता था और यहाँ पर भी ओवरलैप हो रहा है। तो ये ओवरलैप होना is not a surprise because जो मार्केट है वो रेंज के बाहर नहीं खुला है, it is within the range. तो एग्जाम्पल देखते हैं, this is good example. Seventh of July, तो market value area के जस्ट नीचे खुला है और विद इन रेंज खुला है और यहाँ पे रुका भी है एबीसी पीरियड में। तो हम लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जितनी कल की रेंज है उतनी आज की रेंज होनी चाहिए। 6 जुलाई की रेंज देख लेते हैं दोस्तों। तो 6 जुलाई की रेंज रही इतनी, market value area के बाहर खुला है लेकिन विद इन रेंज है और एक्सेप्ट हुआ है। ओके, तो यहाँ पे ये रही रेंज, मान लो कि ये हाई है तो वो हाई प्लस माइनस टेन परसेंट, तो आपको टारगेट मिला कि नहीं मिला दोस्तों? तो जितनी कल की रेंज थी उसको क्या कहते हैं अपने प्रोजेक्ट कर दिया। कहीं तो बी, बी पीरियड में आप शॉर्ट करोगे, डी पीरियड में एक घंटा बस आपको होल्ड करना पड़ेगा। You will walk away with how much? 360 points दोस्तों। जो लोग यहाँ पे 5-10 पॉइंट से ज्यादा कैप्चर नहीं कर पाते हैं उनके लिए ये चीज वरदान है। और अगर पता होने के बावजूद नहीं कर पा रहे थे फिर कुछ साइकोलॉजिकल एरर है। बस आपको मार्केट का बैलेंस फाइंड करना है कि मार्केट या तो विद इन वैल्यू हो या फिर अगर आउटसाइड भी वैल्यू है तो विद इन रेंज हो और बस वहाँ पे एक्सेप्ट हुआ हो, वहाँ पे टिका हो बेसिकली। कुछ टाइम उसने एक पीरियड से ज्यादा वहाँ पर स्पेंड किया हो and you will be able to identify the targets which you always dreamed for दोस्त। मस्त चीज है ये। और वही सिमिलरली अगर मार्केट रिजेक्ट हो जाता है तो रिजेक्ट में तो फिर पोटेंशियल अनलिमिटेड है। पोटेंशियल अनलिमिटेड है तो अनलिमिटेड पोटेंशियल में मतलब कि it's like कि जब बाहर भर भर के बरस रहा हो तो घर में पानी भरने के लिए तुम बाहर चम्मच लेके नहीं जाओगे, बड़ी बड़ी बाल्टियाँ, बड़े बड़े टैंक लेके जाओगे, ठीक है ना। तो जब बरसे तो झोली छोटी लेके मत जाना। फिर थर्ड टाइप की ओपनिंग बचती है दोस्तों। थर्ड टाइप की ओपनिंग कि मार्केट रेंज के ही बाहर खुल गया, ठीक है। तो अगर रेंज के बाहर खुल गया तो फिर मार्केट वहीं पर अगर रुक गया, मान लो कि गैप अप दिया रेंज के बाहर, कल की जो रेंज थी उसके ऊपर मार्केट खुला और नीचे नहीं आ रहा है, तो, तो फिर वो आउट ऑफ बैलेंस है, कहीं तक भी जा सकता है। range estimation के चक्कर में बिल्कुल ना पड़े। बैलेंस में एक्सेप्ट होना चाहिए, बस ये कंडीशन है। In all the other cases इस कॉन्सेप्ट को आप यूज ना करें because इससे बड़ा टारगेट आपको मिल सकता है, ठीक है। तो अगर market outside the range accept हो गया है तो, तो फिर कहीं पर भी भागता जाएगा बेसिकली, और in that case avoid this. और अगर मार्केट पलट जाता है ठीक है, पलट के value area में, प्रीवियस डे के value area में आ जाता है और एक्सेप्ट हो जाता है, तो फिर कॉन्सेप्ट अपना जिंदाबाद। range estimation जो कल की थी वो आज अपन लगा सकते हैं। और दोस्तों अगर आउटसाइड रेंज है और रिजेक्ट हो गया, मतलब कि वापस रेंज में आ गया, तो वही same dynamic move is set into motion, जो कल की रेंज है जो मैं बोल रहा था, वही सेम चीज आपको यहां पर लगा सकते हैं। चेक करते हैं आउटसाइड द रेंज ओपनिंग। अरे ये रहा, ये प्यारा मार्केट है। ये दोस्तों सेकेंड ऑफ अगस्त है। डब्बे को प्रीवियस डे की रेंज के हिसाब से ऐसे। अब दोस्तों ये तो हो गया फर्स्ट ऑफ अगस्त। मुझे बताओ सेकेंड अगस्त को मार्केट बैलेंस में खुला है कि आउट ऑफ बैलेंस खुला है? आउट ऑफ बैलेंस खुला है, सबको दिख रहा है कि मार्केट आउट ऑफ बैलेंस है। अच्छा, आउट ऑफ बैलेंस खुलने के बाद ये प्रीवियस value area में आया है कि नहीं आया है? नहीं आया, यानी कि जो मार्केट है वो आउट ऑफ बैलेंस में एक्सेप्ट हो गया। इस, इस दिन दोस्तों आपको ये range estimation वाला कॉन्सेप्ट नहीं लगाना है। क्यों? Because जितना आप चाह रहे थे उसके डबल से भी ज्यादा आपको मिल सकता है। ठीक है, तो मैं इसलिए इसके अगेंस्ट आप लोग को एडवाइस कर रहा हूं, because कहीं गलती से ऐसा ना हो कि कल की रेंज हो गई और आप यहां पे मार्केट गिरते जा रहा है, गिरते जा रहा है, गिरता जा रहा है, ट्रेंडिंग मार्केट है और आप लॉन्ग मारना स्टार्ट कर दो। Because अगर आप ट्रेंड के अगेंस्ट फंस गए दोस्तों तो फिर रिवेंज ट्रेडिंग, ओवर ट्रेडिंग और अकाउंट ब्लो अप होने में टाइम ज्यादा नहीं लगता। इतना खतरनाक होता है ऑप्शन ट्रेडिंग में। तो इसलिए मैं इसके अगेंस्ट बोलूंगा। दैट डज नॉट मीन कि ये कॉन्सेप्ट काम नहीं करेगा, लेकिन मैं आप लोग को दोस्तों आ, मेरी तरफ से इसको आप एक रिक्वेस्ट जैसी मान लो कि मार्केट अगर आउट ऑफ बैलेंस है ना दोस्तों, तो इस कॉन्सेप्ट को यूज मत, मत करें, because बरस रहा है भगवान, छप्पर फाड़ के दे रहा है, छप्पर फाड़ के दे रहा है, तो कटोरी या चम्मच लेके मत जाओ, बड़ी झोली लेके जाओ। जब भगवान से मांगते रहते हो कि भर दे झोली, तो झोली जब वो भरने का टाइम आए तो बड़ी झोली लेके जाओ, बस ये। इसलिए वहां पे लिमिटेड मत रहना। अब जैसे दोस्तों ये हो गई सेकेंड अगस्त की प्रोफाइल। थर्ड अगस्त को दोस्तों मार्केट बैलेंस में खुला है कि आउट ऑफ बैलेंस खुला है? बैलेंस में। और आप लोग को दिख रहा है कि वो यहां पे रुका भी है, मार्केट बैलेंस में खुला हुआ है और यहां पे रुका भी है, मल्टीपल टीपीओज हैं। इसका मतलब जो कल का सेंटिमेंट था वही आज का सेंटिमेंट है। इसका मतलब जो कल की रेंज थी दोस्तों वही आज की रेंज हो सकती है, plus minus ten percent. Magic, it's exactly the same. Magic है क्या? नहीं, बस ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, प्यारा सा कॉन्सेप्ट है, बस जिसको पता चल गया उसके वारे न्यारे हो गए। एग्जैक्टली सेम है दोस्तों रेंज। तो ये रेंज कितनी थी पिछले दिन की?
700 पॉइंट की रेंज दोस्तों, और वही 700 पॉइंट की रेंज ऊपर कहीं पर भी आपको अगर आप शॉर्ट मार देते, जहां पर भी मार देते दोस्तों, तो 700 पॉइंट लेने के लिए अगर आपको 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस भी रखना पड़ा, one is to seven trade है दोस्तों। कितने कैप्चर किए हैं आपने one is to seven trade? ये इस कॉन्सेप्ट की पावर है। बस आपको क्या पता करना है, दो चीजें पता करनी है। मार्केट बैलेंस में होना चाहिए, बैलेंस में एक्सेप्ट होना चाहिए, बस रेंज को आपको फोरकास्ट करना है। ठीक है, तो आप में से गलती से अगर कोई ऐसा है जो मेरे चैनल का सब्सक्राइबर नहीं है, कर लेना दोस्तों, बिकॉज मुझे इसी वीक में उसको थाउजेंड पहुंचाना है और आप लोग के दुआओं से और मोहब्बत से वो पहुंच भी जाएगा।
हे वेलकम बैक. आसान है ना दोस्तों? बोला था बहुत आसान होता है दोस्तों। Market statistically 80 to 85% of the time sideways रहता है, और जब भी मार्केट बैलेंस में एक्सेप्ट हो जाए, ये स्ट्रेटजी, ये मेथड आप लगा सकते हो। और ये ध्यान रखना, हाई एक्यूरेसी है, सर्टेनिटी नहीं है। अब यहाँ पे दोस्तों एक क्वेश्चन ये आता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि मार्केट का कहाँ पे टॉप बन रहा है, कहाँ पर बॉटम बन रहा है। तो वो जानने के लिए एक वीडियो मैंने अपने चैनल पे आप लोग की सेवा में पहले से डाल रखा है और आप लोगों ने उस वीडियो को बहुत ज्यादा प्यार भी दिया है। और दोस्तों वो वीडियो ये रहा।